का एक लड़का एक व्यक्ति के साथ नेहरू से मिलने पहुंचा और लौटा तो हाथ में था लोकसभा का टिकट। लड़का जो सूबे का पहला दलित मुख्यमंत्री बना, एक मुख्यमंत्री जिसने महादेवी की कविता पर बोला और इंदिरा गांधी खफा हो गई। नमस्कार, मैं आपके साथ शिवशंकर बिश्नोई, आप देख रहे हैं mukhiyag dot com. आज हम बात कर रहे हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री Jagannath pahadia की। भरतपुर जिले के कस्बे भुसावर आजकल अपने अचार और मुरब्बों के लिए जाना जाता है। यहीं से था एक दलित समाज का बेटा, मगर पढ़ाई में तेज, नाम था जगन्नाथ। बात उन्नीस सौ तिरासी की रही होगी कि पहाड़िया लोग की पढ़ाई कर रहे थे, तभी वे अतेंद्र से मिले। अतेंद्र का यहाँ ससुराल था, वे साल में कभी कभार आया करते थे। तभी उन्होंने पहाड़िया से कहा, हमारे साथ दिल्ली चलो, तुम्हें पंडित जी से मिलाते हैं। और यह लड़का Jagannath pahadia चल दिया और अतेंद्र जी ने इन्हें पंडित जी से मिलवाया और उनका परिचय करवाया। यह पंडित जी कोई और नहीं, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, जिन्हें लोग पंडित जी के नाम से जानते थे। नेहरू जी ने नौजवान देखकर पूछ लिया, कैसा चल रहा है देश? पहाड़िया ने कहा, बाकी सब अच्छा चल रहा है, पर प्रदेश में दलितों को रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा। नेहरू जी ने कहा, तुम क्यों नहीं चुनाव लड़ते और रिप्रेजेंटेशन करते? उस नौजवान पहाड़िया ने कहा, आप टिकट दीजिए, मैं चुनाव लड़ूंगा। और नेहरू जी ने बात मान ली। कुछ महीनों बाद चुनाव में पहाड़िया को टिकट दे दिया गया। सीट थी सवाई माधोपुर की। उन दिनों लोकसभा ऐसी होती थी जिन पर दो सांसद चुने जाते थे। यह भी सीट उनमें से एक थी। यहाँ उस समय दो सांसद बने, एक हीरालाल शास्त्री पहले मुख्यमंत्री और दूसरे Jagannath pahadia। पर अभी पहाड़िया के मुख्यमंत्री बनने में वक्त है। अभी वे 25 साल और 2 माह के हैं, इसलिए अभी वे लोकसभा के सबसे युवा सांसद बने। पहाड़िया ने जीत का प्रमाण पत्र लिया और दिल्ली के लिए रेलगाड़ी पकड़ ली। तभी मथुरा के पास ट्रेन में टीटी आया और बोला, टिकट। पहाड़िया ने कहा, मैं सांसद हूं। टीटी ने कहा, तुम सांसद हो तो मैं जवाहरलाल नेहरू। पहाड़िया ने फिर कहा, मैं सांसद हूं। यह देखकर आसपास के लोग हंसने लगे। टीटी ने कहा, खड़े हो जाओ। पहाड़िया खड़े हुए, सीट के नीचे बक्सा निकालकर उसमें से एक कागज का टुकड़ा निकाला, जो उनके सांसद होने का प्रमाण पत्र था। अब टी रंग उड़ने की बारी टीटी की थी।
साल उन्नीस सौ बासठ के लोकसभा चुनाव आते आते एक सीट से दो सांसद वाला प्रावधान भी पूरी तरह खत्म हो गया। पहाड़िया कांग्रेस के सिंबल से चुनाव लड़ रहे थे, पर इस बार सितारा डूब गया। उन्हें हराया सितारा चुनाव निशान वाली स्वतंत्र पार्टी से केसर सिंह ने। यह स्वतंत्र पार्टी चक्रवर्ती राजगोपाल द्वारा बनाई गई थी। स्वतंत्र पार्टी का यह लोकसभा का पहला चुनाव था। इसमें राजस्थान के रजवाड़ों का दम था, मगर नेहरू जी उन्हें नहीं भूले। उन्नीस सौ चौंसठ में पहाड़िया को राज्यसभा के रास्ते दिल्ली पहुंच गए। साल उन्नीस सौ सतासठ में उन्हें लोकसभा के चुनाव में फिर उतारा गया। कांग्रेस के सिंबल से इस बार इंदिरा गांधी ने उनकी सीट बदल दी। वे इस बार हिंडौन से चुनाव लड़ रहे थे और जीतकर फिर सरकार के उप मुख्यमंत्री बने। पहाड़िया राज्यसभा से दिल्ली पहुंचे थे, वे संजय सभा के हिस्सा भी बन गए। इधर राजस्थान में सुखाड़िया राज खत्म हो गया, प्यारे मियां आए और दो साल में गुजर गए। फिर हरिदेव जोशी मुख्यमंत्री बने, फिर इमरजेंसी लग गई, कांग्रेस की सत्ता गई, इंदिरा के साथी गए, मगर पहाड़िया नहीं गए, वो डटे रहे, लगे रहे। संजय गांधी के साथ उनके मुश्किल वक्त में, जेल के वक्त में, जनता पार्टी की सरकार के पलटवार के वक्त में, बयाना लोकसभा सीट से उन्नीस सौ सतहत्तर का चुनाव हारे जगन्नाथ को तब जूनियर गांधी ने एक सियासत का सूत्र दिया, दिन पलटेंगे तो तुम्हारे भी पलटेंगे। साल 1980 मई के आखिरी सप्ताह में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस विधानसभा चुनाव में एक के बाद एक जीत दर्ज कर रही थी। लोकसभा की तरह यहां भी कमान संजय के हाथ में थी, टिकट वितरण से लेकर मुख्यमंत्री चुनने तक। ऐसा ही चुनाव चल रहा था कि दिल्ली राजस्थान हाउस में चर्चा शुरू हुई तो कुछ विधायकों ने नाम रखा रामकिशोर जी का। तभी संजय गांधी ने कहा Jagannath pahadia और मीटिंग खत्म हो गई। जानकार बताते हैं और इतिहास के कुछ पन्नों के अनुसार संजय गांधी विधानसभा चुनाव में अजमेर में एक रैली करने गए। फिर सर्किट हाउस में पत्रकारों ने पूछा, संजय जी राजस्थान में कांग्रेस का मुख्यमंत्री का चेहरा तो है ही नहीं। संजय जी ने बगल में ही खड़े बयाना के सांसद Jagannath pahadia के कंधे पर हाथ रखकर संजय बोले, अब तो यही राजस्थान संभालेंगे। सब अपने अपने तर्कों में लग गए, पर यह संजय गांधी थे, उन्हें जो जम गया वह जम गया। पहाड़िया जम गए तो उन्हें जयपुर की गद्दी दे दी। छह जून उन्नीस सौ अस्सी को Jagannath pahadia मुख्यमंत्री बने। तभी स्थानीय नेता जो दशकों से राजनीति में जमे हुए थे उन पर मंत्रिमंडल का दबाव बनाने लगे। पहाड़िया संभावितों की सूची लेकर दिल्ली के चक्कर लगाने लगे। तेईस जून उन्नीस सौ अस्सी को संजय गांधी का निधन एक प्लेन दुर्घटना में हो गया। अब नई जिम्मेवारी राजीव गांधी के पास आई और उन्होंने नई पारी की शुरुआत की। इसी के साथ पहाड़िया की राजनीति कुछ इस दुर्घटना में ही सुहा हो गई। उनके विरोधी सक्रिय हो गए, उन पर राजनीति सुस्ती के आरोप लगने लगे।
10 जनवरी उन्नीस सौ इक्यासी को जयपुर का एक रविंद्र मंच, जहां चीफ गेस्ट थी कवयित्री महादेवी वर्मा, कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे थे Jagannath पहाड़िया। इसी मंच पर पहाड़िया ने अपने भाषण शुरू किया और बोले, महादेवी वर्मा जी रहस्यवादी और छायावादी की कवित्री है। उनकी रहस्यवादी और गुणवादी कविताएं जनसामान्य के सिर के ऊपर से निकल जाती है। मुझे खुद आज तक उनकी कविताएं कभी समझ नहीं आई। आज का साहित्य जन जन का साहित्य होना चाहिए। इसके बाद वहां बैठे लेखक भड़क गए और मीडिया में भी खूब चर्चा हुई। महादेवी बुजुर्ग कवयित्री थी और ऐलनाबाद की रहने वाली थी और इंदिरा गांधी उन्हें बुआ कहती थी। यह बात इंदिरा गांधी तक पहुंची। उन्होंने पहाड़िया को तलब किया, सफाई मांग ली गई, पर अब विरोधी भी दिल्ली के दरबार में सुने जाने लगे। जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी, भरतपुर की एक तहसील पहाड़िया का अपना क्षेत्र, तभी गोसावर इसी तहसील का हिस्सा था। यहाँ एक पुल बना, स्थानीय लोगों ने इसे सीता पुल कहते थे। इसी पर चर्चा पल चल पड़ी कि जो इसका उद्घाटन करता है उसके दुर्भाग्य का उद्घाटन हो जाता है। कई अधिकारी आए और चले गए। खबर पहाड़िया जी को मिली तो वे पहुंच गए फीता काटने और उद्घाटन के बाद वे पास के रुद्धावर कस्बे बने हनुमान मंदिर पहुंचे। अभी दिल्ली से वायरलेस आया कि आप दिल्ली पहुंचे और पहाड़िया दिल्ली गए, लौटे तो पूर्व मुख्यमंत्री बनकर। अब सीता पुल की चर्चाएं और तेज हो गई। वैसे इसे देखने का एक और नजरिया है कि पहाड़िया को पता था कि अब उनकी रुस्तुकी का वक्त आ गया, इसलिए उन्होंने सीता पुल को लोड नहीं लिया। इसके बाद वे मंत्री कभी बने नहीं, विधायक जरूर इंदिरा गांधी की सहानुभूति लहर में बने, मगर इसके भी कुछ आखिरी महीनों में उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। वजह भी अच्छी थी, राजीव गांधी का बुलावा आया था, प्रधानमंत्री ने उन्हें बिहार का राज्यपाल बनाकर भेजा और तीन महीने बाद इसी पद से भी इस्तीफा देना पड़ा। इस बार राजीव गांधी ने उन्हें लोकसभा के लिए मैदान में उतारा। वे चुनाव हारे और जीतते रहे। उनकी पत्नी शांति विधायक और सांसद बनी, पर बेटों का ऐसा नसीब कहाँ। बेर विधानसभा से छोटा बेटा संजय हारा 2008 में, पाँच साल बाद उसी सीट पर बड़ा बेटा ओम प्रकाश भी चुनाव हार गया। पहाड़िया आखिरी बार सुर्खियों में 2009 में जब उन्हें हरियाणा का राज्यपाल बनाया गया आए और 2014 में वे रिटायर्ड हुए और जयपुर रहने चले गए। हमारी यह विशेष स्टोरी विभिन्न इतिहास के पन्नों व विभिन्न माध्यम से एकत्रित की गई है। सुधारने का प्रयास किया गया है, फिर भी कोई त्रुटि रही तो हमें अवगत कराएं, हम भूल सुधारने का प्रयास करेंगे। राजनीति और किसानों व जमीन से जुड़े विश्लेषण व रोचक तथ्य देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। जय हिंद, जय किसान, नमस्कार।